गुड मॉर्निंग एवरीवन तो आज हम बात करने जा रहे हैं रेड सी को जो सराउंड करती हैं कंट्रीज उनके बारे में, ठीक है? तो रेड अगर हम मैप में देखें तो रेड सी को छह कंट्री सराउंड कर रही है। रेड सी को चारों तरफ से मतलब क्या कर रही है? टच कर रही है। तो first one is Egypt Sudan नीचे दो कंट्री है इरिट्रिया जिबूती, इधर यमन है और इधर सऊदी सऊदी अरेबिया, ठीक है? अच्छा ये तो हो गए छह कंट्री जो याद होनी चाहिए, रटी होनी चाहिए हमें। उसके बाद हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं यहाँ पे एक स्ट्रेट है, एक पतला सा रास्ता है। स्ट्रेट क्या होता है? A narrow body which a narrow water body which connect two water bodies या टू लार्ज वाटर बॉडीज, ठीक है। तो ये स्टेट का नाम है बाब अल मंडब। बाल बाब अल मंडब जो स्टेट है वो किसको किसको कनेक्ट करता है? पहला है रेड सी को और दूसरा अरेबियन सी को, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये आ सकता है कि बाब अल मंडब जो स्टेट है रेड सी और अरेबियन सी को कनेक्ट करता है। दूसरा यहाँ पे एक स्विच कैनाल, स्विच कैनाल पे कई बार क्वेश्चन आता है कि स्विच कैनाल किसको किसको कनेक्ट करता है, तो स्विच कैनाल रेड सी और मेडिटेरियन सी को कनेक्ट करता है, ठीक है। ये हो गया। अब हम क्या देखते हैं, इधर अरेबियन सी है। अच्छा, और भी कई चीज़ें हैं जो हम देख सकते हैं। और क्या देख सकते हैं इसमें कि रेड सी का कलर रेड है, ठीक है। पहली बात तो सैलिनिटी के टर्म से बात कर लेते हैं। रेड सी वर्ल्ड में थर्ड नंबर की सलाइन सी है, ठीक है, यह सलाइन वाटर बॉडीज है। First one lake Van, question PCS में आया है, लेक वॉन जो सबसे सलाइन है, दूसरा डेड सी, तीसरा है रेड सी, ठीक है। अच्छा, अब रेड सी का कलर रेड क्यों होता है? रेड सी का कलर रेड है इसीलिए इसका नाम रेड सी है। उसका रीज़न है कि यहाँ पे एक ब्लू ग्रीन एल्गी पाई जाता है। यहाँ पे देखो मैंने लिखा है एक ब्लू ग्रीन एल्गी पाया जाता है जिसका नाम है ट्राइकोडेस्मियम इर्थियम, ट्राइकोडेस्मियम इरिथियम, ठीक है। इस एल्गी का नाम है, इसी एल्गी की वजह से इसका कलर रेड होता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें रही, हमें ये याद रखना है कि स्टेट कौन कौन से, एक स्टेट है, एक ये स्टेट है, सराउंडिंग कंट्री याद रखनी, छह सराउंडिंग कंट्री है, इस पर क्वेश्चन आता है, ठीक है। आ, तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें रही हैं रेड सी से रिलेटेड, ठीक है। याद होना चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करें।